हेलो फ्रेंड्स, इन केरी को देखके डेफनेटली मूँ में पानी तो आई जाता है, तो आज जो मेरी रेसिपी है वो है आम की चटनी, खटे खटे आम की चटनी, तो चलिए रेसिपी की तरफ, इसके लिए हमें चाहिए कटे हुए दो बड़े प्याच, हरा धनिया, दो कटे हरे मिर्च ये मैंने चार केरी लिए हुए हैं और इनको मैंने पील आफ कर लिया है लाल मिर्च पाउडर, नमक, जीरा और मैथी पाउडर अभी हम इन पील के हुए आमों को इस तरीके से इनके पीस निकाल लेंगे आप चाहे तो इसमें पुदीना भी आड़ कर सकते हैं बट मुझे पुदीना का फ्लेवर पसंद नहीं है इसलिए मैं इसमें आड़ नहीं कर रही हूँ यह चटनी खाने में परसनली मुझे बहुत पसंद है आप डेफिनेटली इस एजी सी रेसिपी को अपने घर में जरूर ट्राइ करें और जरूर बनाए यह इस तरीके से मैंने सारे पीस निकाल लिये हैं आम मैंसे अब हम चार में सबसे पहले डालेंगे प्याज हरा धनिया हरा मिर्च लाल मिर्च पाउडर नमक आप अपने स्वाद अनुसार डाले जीरा मैथी पाउडर और अब हम इसमें डालेंगे यह आम के कैरी के पीसे अब हम इसको इस तरी की से ग्राइंड कर लेंगे नाव इस रेडी और आप इस चटनी को पुरी परांठे किसी भी चीज के साथ सर्फ कर सकते हैं थैंक यू सो मच पर वच्चिंग प्रॉबाडी को इसमें डाले ले पर वुरी यह दो सकते हैं प्रॉबाडबने जाले चाहिए